अरे भाई अब तो खुश हो जाएं, क्योंकि Facebook ने एक ऐसी अपडेट निकाली है जिसको जानने के बाद यकीनन आप लोग बहुत खुश हो जाएंगे। जब से मैंने ये अपडेट देखी है तो मैं भी बहुत खुश हूँ, क्योंकि इसको लेके हम शॉर्ट टाइम में Facebook से मैक्सिमम अर्निंग कर सकते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ ads on reels की। Facebook ने कल एक अपडेट निकाली है जो कि सिर्फ़ और सिर्फ यूएसए क्रिएटर को अभी मिली है। उसके तहत उन्होंने एक कमाल कर दिया है। जी हाँ, Facebook Reels पे अब आपको क्राइटेरिया बेस देखने को मिलेगा, जिसके थ्रू आप अपना पेज इन स्ट्रीम एड्स के अलावा ads on reels से भी मोनेटाइज करवा सकते हैं। क्या उसके लिए हमें फॉलोअर ज़रूरी होंगे? हमें क्या करना होगा कि हमारा पेज भी ads on reel से मोनेटाइज हो जाए? तो ये सारी अपडेट्स आज की वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ। अगर आप भी ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो पे बने रहिएगा, और अगर हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इसको आपने लाइक ज़रूर करना है। Facebook से अर्निंग करने के लिए आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना है। तो यहाँ पे आप स्क्रीन पे एक स्क्रीनशॉट देख रहे हैं, ये मेरा नहीं है, मेरे एक मतलब स्टूडेंट का है, उसने मुझे रिसेंटली भेजा जिसका पेज ads on reel से मोनेटाइज था। अब उस स्टूडेंट ने मुझे पूछा कि tariq सर मेरे पेज पे ये व्यू टूल का ऑप्शन शो हो रहा है जो कि आप ads on reels के सामने देख रहे हैं, इन स्ट्रीम एड के सामने भी व्यू टूल आप देख रहे हैं और उसके बाद ads on reels के सामने भी आप व्यू टूल देख रहे हैं। बेसिकली Facebook जिस चीज़ को भी टूल में शामिल करता है, अर्निंग टूल में ऐड करता है, उसके लिए एक क्राइटेरिया होता है। जबकि इससे पहले ads on reels पे कोई भी क्राइटेरिया नहीं था, सिर्फ और सिर्फ ऑटो इनवाइट के तहत हमारे पेज ads on reel से मोनेटाइज होते थे। लेकिन जैसे ही ये मोनेटाइजेशन सेक्शन पे हम जाते हैं तो वहाँ पे हमें व्यू टूल का ऑप्शन नज़र आता है। इससे ये साबित होता है कि Facebook जितने भी ads on reels वाले पेजेस हैं उनको एक क्राइटेरिया बेस करने जा रही है। अब ये वाली अपडेट तो आप कहेंगे कि tariq भाई आपने दे दी, इसका हमें क्या फ़ायदा है? तो आपको मैं आ, बताता चलूँ कि अगर आप Facebook Reels के ऊपर काम कर रहे हैं, शॉर्ट वीडियोस Facebook पर डालते हैं, तो आपने क्या करना है, उसको कंटिन्यू करना है, ताकि जैसे ही ये हमारा क्राइटेरिया या हमारी तरफ ये अपडेट आती है तो हम उसी टाइम ही अपने पेज को ads on reel से मोनेटाइज कर सकें। अब इसकी जो फाइनल जो अपडेट है ना, हो सकता है, कंफर्म नहीं बता रहा, हो सकता है कि 26 डेट को, ये जो मंथ का स्टार्ट है इसकी 26 डेट को या 7 डेट को आपको यही मैं आपको अपडेट दे दूंगा जो भी अपडेट आई होगी। तो अगर आप ads on reels पे सॉरी या reels पे भी काम कर रहे हैं तो आपने मिस नहीं करना। reels को अपलोड करते वक्त आपको तीन फ़ायदे होते हैं। आप तो समझते हैं ना कि सिर्फ हम ads on reels के अप्लाई के लिए सिर्फ ये काम कर रहे हैं, नहीं, आपको तीन चार बेनिफिट्स होते हैं। पहला बेनिफिट्स आपका वॉच टाइम काउंट होता है, आपका पेज उससे भी इंस्ट्रीम ऐड के लिए मोनेटाइज हो जाता है। जो आपका reels पे वॉच टाइम आता है उससे भी आपका पेज मोनेटाइज हो जाता है, फॉलोअर भी आपको मिलते हैं और ads on reels के आने के भी चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो आपने क्या करना है, आपने सिर्फ reels अपलोड करते रहना है। अगर आपका पेज लॉन्ग वीडियो वाला है तो अपने उसी कंटेंट से शॉर्ट reels निकाल के अपने पेजेस पे डाल के ये सारा काम कर सकते हैं। एक पेज को आप चार पांच टूल्स देख रहे हैं जिसके तहत मैंने इनको मोनेटाइज करवाया हुआ है, सॉरी मेरे एक स्टूडेंट ने मोनेटाइज करवाया हुआ है, तो आप भी करवा सकते हैं और उससे अर्निंग कर सकते हैं। होप सो कि ये शॉर्ट सी आपको जो वीडियो मैंने दी है, शॉर्ट सी अपडेट दी है, आपको अच्छी लगी होगी। तो अगर अच्छी लगी है तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं एक और अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दी इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।